कन्या राशि वालों, अभी तक आपने देखा मेरे चैनल पर ABHAY GYAAN PRODUCTION पर अपना वार्षिक राशिफल। अब लेकर आई हूँ आपके लिए मासिक राशिफल। हर महीने के वीडियोस आपको देखते रहने के लिए ABHAY GYAAN PRODUCTION चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और प्लीज़ टच कर दीजिए बेल आइकॉन को, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलते रहें। तो आइए चलती हूँ, बताती हूँ आपको कन्या राशि वालों आपका ये माह कैसा जाएगा। जनवरी पारिवारिक मामलों में थोड़ी खींचतान के साथ महीने की शुरुआत आप करेंगे। स्वास्थ्य की भी देखभाल ज़रूरी है इस समय में। पारिवारिक मामलों में थोड़ी खींचतान के साथ महीने की शुरुआत करेंगे। स्वास्थ्य की भी देखभाल ज़रूरी है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि आपके लिए हर चीज़ की नकारात्मकता की शुरुआत है। प्रेम संबंधों में आनंद और उत्साह के साथ समय बिता सकेंगे। प्रिय पात्र के साथ यात्रा की संभावनाएँ भी प्रबल दिखाई दे रही हैं। आपके बीच आकर्षण और लगाव अधिक रहने के कारण आप एक दूसरे के साथ अधिक समय बिता सकेंगे। नए रिश्तों की शुरुआत भी हो सकती है। अच्छी शुरुआत दिखाई दे रही है। अभी आप में नए उद्यम की काफ़ी इच्छा होगी। आपके बिजनेस या नौकरी के बारे में आपके कार्य निर्धारित तरीके से योजना के अनुसार पूरे होने और वित्तीय लाभ की संभावना है। मामा पक्ष से खुशी के समाचार मिलेंगे और उनकी ओर से कोई लाभ भी है। बीमार व्यक्ति की बीमारी में सुधार होता दिखाई दे रहा है। उत्तरार्ध में आप परिवार में भी अच्छा समय बिता सकते हैं और चर्चा के जरिए पिछले मतभेदों का हल निकाल सकेंगे। हालाँकि आपकी वजह से किसी को गलतफहमी ना हो, ये सुनिश्चित करना आपकी जिम्मेदारी होगी। विद्यार्थियों को महीने की शुरुआत में अपनी प्रवृत्तियों में ज़्यादा ध्यान देने की सलाह है। आप पढ़ाई में अपना ध्यान लगाएँ और अच्छे से पढ़ाई करें। नौकरी धंधे में अभी आप सावधानी पूर्वक आगे बढ़ेंगे। आपके कर्म स्थान में राहु है, जबकि उसके सामने स्थान में पाँच ग्रहों की युति है, जो आपकी प्रोफेशनल स्थिति में बड़ा बदलाव ला सकती है। पैतृक व्यवसाय में आप उत्तरार्ध में उन्नति कर सकते हैं, लेकिन प्रयास बढ़ाने होंगे। नौकरी पेशा लोगों को दूसरे सप्ताह के बाद जोश और रचनात्मकता के साथ प्रगति का अवसर मिलने शुरू हो जाएँगे। हालाँकि आपको प्रतिद्वंदियों और शत्रुओं से संभल कर चलना होगा। इस महीने में शुरुआती समय प्रेम संबंधों के लिए अनुकूल रहेगा। खासकर आप विपरीत लिंगीय पात्रों के साथ संपर्क बढ़ाएँगे और विचारों का आदान प्रदान कर एक दूसरे के नज़दीक आएँगे। हालाँकि उत्तरार्ध में सूर्य आपके पंचम स्थान में आएगा, जिससे संबंधों में नीरसता बढ़ने के बाद जो लोग पहले से संबंध में हैं उनमें अहम के टकराव की संभावना बढ़ेगी। इस समय नए संबंधों की शुरुआत की संभावना घट जाएगी। शुरुआत में दाम्पत्य जीवन भी मध्यम ही रहेगा।
इस माह आपके धन स्थान का स्वामी शुक्र दूसरे चरण से छठे स्थान में आएगा, जिससे नियमित आय में सुधार हो सकता है। छोटे मोटे कामकाज या नौकरी से होने वाली आय में किसी तरीके से वृद्धि होगी। उत्तरार्ध के समय में शेयर बाजार में निवेश के ज़रिए आप कमाई का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन खरीद बिक्री के निर्णय लेने में काफ़ी सावधानी रखनी होगी। पारिवारिक खर्चों में काफ़ी समय लगा सकते हैं आप और धन खर्च कर सकते हैं। विद्यार्थियों की अभ्यास में रुचि रहेगी और कुछ नया सीखने की इच्छा भी उन्हें गहन अध्ययन की ओर ले जाएगी। महीने के उत्तरार्ध में खासकर रिसर्च, विज्ञान और समझ शक्ति की आवश्यकता बढ़ाने वाले मामलों में बेहतर प्रगति कर पाएँगे आप। अभी दोस्तों के भरोसे रहने के बजाय अपनी मेहनत से आगे बढ़ें तो आपको अधिक फ़ायदा मिलेगा। स्वास्थ्य के विषय में आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। इसमें खासकर एसिडिटी, आँखों में जलन, बेचैनी, मांसपेशियों में खिंचाव आदि की समस्या आ सकती है। मोटापा और डायबिटीज़ की शिकायत होने पर दिनचर्या नियमित रखें, अन्यथा मुश्किल हो सकती है। अभी खासकर परिजनों के स्वास्थ्य की चिंता भी आपको मन ही मन परेशान कर रही है। कन्या राशि के जातकों के लिए जनवरी 2020 आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा। वहीं सेहत की दृष्टि से इस माह जो लंबे समय से बीमारियाँ आपको घेरे हुए थी, उनके खत्म होने के आसार हैं। इसके अलावा शिक्षा के क्षेत्र में ये काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। जो लोग काफ़ी समय से प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, उनको सफलता प्राप्त हो सकती है। कैरियर के मोर्चे पर जनवरी में आपको जो योजनाएँ बनाई थी, उनके सफल होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। नौकरी पेशा वाले लोगों की पदोन्नति और व्यापार वर्ग के लोगों को व्यापार में वृद्धि मिल सकती है। इसीलिए अपने कार्य को पूरे परिश्रम के साथ करें। जनवरी में विदेश यात्रा के भी योग बनते दिखाई दे रहे हैं। वहीं वित्त के मामलों में जनवरी माह सामान्य रहने वाला है। यदि आप नया घर या नया वाहन लेना चाहते हैं तो इस माह खरीद सकते हैं। जनवरी 2020 में आपके प्रेम संबंध के मामले में काफ़ी अनुकूल रहने वाला है और जो प्रेमी जातक काफ़ी दिनों से प्रेम विवाह करना चाहते थे, वे अपने परिजनों को शादी के लिए मना सकते हैं और उन्हें परिजनों का भरपूर सहयोग भी मिलेगा, क्योंकि आपके प्रेम विवाह के योग बन रहे हैं। पारिवारिक जीवन को लेकर ये माह परिवार के जनों के सहयोग से भरपूर रहेगा। खासतौर पर आपको छोटे भाई बहनों का भी सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही आपको पैतृक संपत्ति मिलने की भी संभावना दिखाई दे रही है। तो अगर हम कहें कुल मिलाकर जनवरी माह आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। थोड़ा स्वास्थ्य का मामला है वो भी सुधर जाएगा और प्रेम के मामले में बहुत अच्छा है। तो अगर थोड़ी बहुत जनवरी की शुरुआत मध्यम है तो आगे जाकर सब कुछ ठीक होता दिखाई दे रहा है। तो कन्या राशि वालों, आपसे कहना चाहूँगी कि अच्छा कर्म कीजिए जिसका फल उत्तम मिलेगा। प्रातःकाल उठिए, सूर्य भगवान को जल चढ़ाइए और उसके साथ ही मंत्र का जाप कीजिए। ओम आदित्याय विद्महे मार्तंडाय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। या आप गायत्री मंत्र का भी पाठ कर सकते हैं।
आपको ABHAY GYAAN PRODUCTION की तरफ से आगे आने वाले महीनों के लिए अग्रिम शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय।